आज मैं आप लोगों के लिए मेथी के कोफ्ते लेकर आई हूँ। आइए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने एक बड़ी कटोरी मेथी को साफ़ करके धोकर कट करके रख लिए हैं। एक कप बेसन ले लिए हैं। दो चम्मच ताज़ा दही, सौंफ, अदरक, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, हींग और नमक। आइए अब इन्हें सभी चीज़ों को एक बॉल में मिक्स कर लेते हैं। इसके लिए यहाँ मेथी ले लिए, एक चम्मच रेड चिली पाउडर, एक चम्मच मैंने अदरक को कद्दूकस कर लिया, सौंफ को थोड़ा सा कूट लिया है, एक चम्मच धनिया पाउडर, ए आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच हींग, स्वाद के अनुसार नमक। अब हम अभी सूखे मसालों को मिक्स कर लेते हैं। अब एक कटोरी बेसन भी ले लेते हैं, दो चम्मच ताज़ा दही। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ मैंने कोफ्ते का डो बनाने के लिए पानी बहुत ही थोड़ा थोड़ा कर कर यूज़ किया है। हम इसमें एक साथ पानी नहीं डाल सकते। अगर एक साथ पानी डालेंगे तो हमें अच्छा डो बनाने में दिक्कत होगी। हमें थोड़ा सख्त डो बनाना है। इसके लिए मैंने यहाँ पानी थोड़ा थोड़ा करके ही यूज़ किया है। देखिए फ्रेंड्स, हमारे कोफ्ते का डो बनकर रेडी है। अब अपने हाथों को थोड़ा ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और अपने कोफ्तों को आकार दे देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ मैंने अपने कोफ्तों को सिलेंडर आकार दिया है। आप चाहें जो भी आकार दे सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हम सभी कोफ्तों को बना लेंगे।
मेथी के कोफ्ते आपने और पहले भी खाए होंगे, पर एक बार मेरी तरह से ज़रूर बनाएँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ मैंने एक कढ़ाई में पानी डालकर स्टीमर बना लिया है। इसमें मैंने अपने सभी कोफ्तों को रेडी कर लिया है और अब इसे स्टीम करने के लिए फुल फ्लेम में पंद्रह मिनट के लिए ढक्कन लगाकर छोड़ देंगे। अब हम एक तरफ अपने कोफ्ते का ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ दो बड़े चम्मच ऑयल का यूज़ किया है। हमारे ऑयल भी गर्म हो चुके हैं। अब हम इसमें आधी छोटी चम्मच राई, आधी छोटी चम्मच जीरा, अब दोनों को अच्छे से क्रैकल होने तक फ्राई कर लेंगे। मैंने यहाँ एक बड़े प्याज को चॉप कर लिया, उसे भी ले लेते हैं। अब अपने प्याज को हल्का ट्रांसपेरेंट होने तक हमें उन्हें फ्राई करना है। देखिए फ्रेंड्स, हमारे प्याज भी फ्राई होने लगे हैं। देखिए एक मिनट के बाद हमारे प्याज थोड़े से ट्रांसपेरेंट होने लगे हैं। इस स्टेज पर यहाँ मैंने एक कप मेथी ले लिए हैं, उसे भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। याद रहे फ्रेंड्स, जब हम मेथी फ्राई करें तो उसमें ढक्कन नहीं लगाएँ, नहीं तो हमारे मेथी का कड़वापन नहीं निकल पाएगा। देखिए एक मिनट के बाद हमारा मेथी भी फ्राई हो चुका है। आइए अब हम इसमें अपने सूखे मसाले डाल लेते हैं। एक बड़ा चम्मच रेड चिली पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और नमक भी टेस्ट के अनुसार। सभी सूखे मसालों को मिक्स कर लेते हैं। याद रहे फ्रेंड्स, हमने कोफ्तों में भी मसाला के साथ नमक भी डाला था, इसलिए नमक आप थोड़ा अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालें। देखिए अब हमारे सूखे मसाले भी भून चुके हैं। अब मैंने यहाँ एक बड़े टमाटर, पाँच से छः लहसुन और दो हरी मिर्च को मिक्सर जार में प्यूरी कर लिया था, उसे भी हम डाल लेंगे। अब हमारे टमाटर के पानी सूखते तक इन्हें भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
इनमें ढक्कन लगाकर एक मिनट के लिए स्लो मीडियम फ्लेम में छोड़ देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारे टमाटर से पानी भी सूख चुका है और पैन छोड़ने लगा है, मतलब हमारे मसाले भूनकर रेडी हैं। अब इसमें मैंने यहाँ एक कटोरी ताज़ा दही को फेंट कर यूज़ किया है, इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखें, नहीं तो हमारा दही फट जाएगा। और एक उबाल आते तक अपने सब्जी में चम्मच चलाते रहेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसमें एक उबाल आने लगा है। अब अपनी ग्रेवी में ढक्कन लगाकर पाँच मिनट के लिए स्लो मीडियम फ्लेम में छोड़ देंगे और जब तक हम अपने कोफ्तों को फ्राई कर लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ ऑयल ले लिया। अब हमारे कोफ्ते भी स्टीम होकर रेडी हो चुके हैं। देखिए फ्रेंड्स, यह थोड़े फूल कर डबल साइज के हो गए हैं। अब इन्हें भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हम अपने कोफ्तों को भी स्लो मीडियम फ्लेम में ही फ्राई करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, गोल्डन ब्राउन होते तक हमें इन्हें भी अच्छे से फ्राई करना है। एक चम्मच की सहायता से आप अपने कोफ्तों को उलट पुलट कर अच्छे से फ्राई कर लें। अब हमारे ग्रेवी भी बनकर रेडी हो चुके हैं। देखिए पाँच मिनट के बाद अब हम इसमें अब अपने सारे कोफ्तों को डाल देंगे। अब सभी कोफ्तों को अच्छे से ग्रेवी में मिक्स कर लेंगे और इन्हें भी एक से दो मिनट के लिए ढक्कन लगाकर छोड़ देंगे ताकि हमारे कोफ्तों में ग्रेवी अंदर तक चला जाए। देखिए फ्रेंड्स, थोड़ी देर के बाद हमारी सब्जी में उबाल आने लगा है और कोफ्ते भी अंदर तक ग्रेवी जा चुके हैं। अब हमारी सब्जी बनकर रेडी है। आइए अब हम इन्हें सर्व कर लेते हैं। आप इन्हें स्टीम राइस, रोटी, पराठा के साथ इंजॉय कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे लग रहे हैं हमारे कोफ्ते।
आपको मेरी मेथी कोफ्ते की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब भी करें। मैं आपसे अपने अगले वीडियो में फिर मिलूँगी friends. Bye bye and thank you.